Hello everyone, today video lecture में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Aldol Reaction के बारे में। आ, वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि सिंपल Aldol Reaction क्या होता है और cross एल्डोल क्या होता है, और सेकंड वन हम लोग intramolecular Aldol Reaction के बारे में भी डिस्कस करेंगे। ठीक है, सबसे पहले आता है कि Aldol Reaction होती क्या है। एल्डोल रिएक्शंस वो रिएक्शन होती है, a reaction in which a reaction a reaction in which in which two molecules of two molecules of aldehyde two molecules of aldehyde ketone reacts with each other। जब दो मॉलिक्यूल ऑफ एल्डिहाइड या फिर कीटोन एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं तो वहाँ पे to form beta hydroxy to form beta hydroxy ketone का फॉर्मेशन वो करेंगे। ठीक है, यही मतलब बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन है Aldol Reaction की कि एल्डोल रिएक्शंस होती क्या है। एल्डोल रिएक्शन ऐसी रिएक्शन होती है जिसके अंदर मतलब दो मॉलिक्यूल्स ऑफ एल्डिहाइड कीटोन एक दूसरे के साथ, दो मॉलिक्यूल्स होते हैं एल्डिहाइड, एक या तो एक एल्डिहाइड हो सकता है या फिर दूसरा कोई कीटोन हो सकता है, या फिर दोनों एल्डिहाइड भी हो सकते हैं, दोनों एल्डिहाइड भी हो सकते हैं। ठीक है, दोनों एल्डिहाइड भी हो सकते हैं या फिर एल्डिहाइड प्लस कीटोन भी हो सकता है, एल्डिहाइड प्लस कीटोन भी हो सकता है। दोनों के दोनों एक दूसरे के साथ रिएक्ट करेंगे तो to form the beta hydroxy ketone product ही बनेगा। ठीक है, अब बात आती है कि नॉर्मल Aldol Reaction के बारे में हम लोग देखेंगे। नॉर्मल Aldol Reaction में क्या है कि दो मॉलिक्यूल्स ऑफ हम लोग क्या लेंगे कि दो मॉलिक्यूल्स ऑफ कीटोन को लेंगे, टू मॉलिक्यूल्स लेंगे कीटोन के, उन दोनों को एक दूसरे के साथ रिएक्ट करवाएंगे in the presence of dilute in the presence of a dilute sodium hydroxide की प्रेजेंस में, तो हमें जो प्रोडक्ट मिलेगा वो beta beta hydroxy beta hydroxy ketone product obtain होगा। ठीक है, इसमें से जब हम वाटर मॉलिक्यूल का लॉस करेंगे आगे तो हमें मतलब alpha beta unsaturated carbonyl product obtain होगा। तो अब हम इसके रिएक्शन के मतलब ये मैंने बताया है पूरा एक चार्ट, ये वो चार्ट है जिसमें हम लोग ये पता कर लेंगे कि Aldol Reaction में होता क्या है। मतलब ये इसका एक शॉर्ट ट्रिक है याद रखने के लिए। नॉर्मली क्या होगा कि हम अब ही इसके मैकेनिज्म को स्टार्ट करके देखेंगे। सबसे पहला स्टेप यही होता है Generations of generation of nucleophile. हम लोग सबसे पहले न्यूक्लियोफाइल को जनरेट करेंगे और न्यूक्लियोफाइल जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होती हैं। वो क्या होती हैं? वो हमारे पास इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज होती हैं, ठीक है। अब आता है कि कीटोन से सबसे पहले तो हम लोग क्या बनाएंगे, न्यूक्लियोफाइल बनाएंगे, फिर हम उसी कीटोन को कार्बोकेटाइन भी बनाएंगे। तो ये कैसे होगा, हमारे पास ये जनरली क्या हो गया, एक कीटोन ही है, एक कीटोन है, ठीक है। ये क्या हो गया, हमारे पास एक कीटोन है। इस कार्बोनिल के रिस्पेक्ट में, इस कार्बोनिल के रिस्पेक्ट में this one carbon is the alpha carbon है और ये वाला जो कार्बन है ये भी क्या है, अल्फ़ा कार्बन है, ठीक है। इस कार्बोनिल के रिस्पेक्ट में ये वाला कार्बन भी अल्फ़ा है और ये वाला कार्बन भी अल्फ़ा ही है। अब क्या होगा कि सोडियम हाइड्रोक्साइड की प्रेजेंस में, सोडियम हाइड्रोक्साइड की प्रेजेंस में Na positive OH negative की फॉर्म में ब्रेक होता है। यहाँ से क्या होगा कि किसी भी एक अल्फ़ा कार्बन से हम लोग एक हाइड्रोजन को बाहर निकाल लेंगे, ठीक है, जिससे क्या होगा कि कार्बन को हम कार्बो एनाइन बना देंगे। कार्बन को, कार्बन को हम क्या बना देंगे, कार्बो एनाइन बना देंगे, कार्बन को कार्बो एनायन बना देंगे। इसका मतलब है कि हम कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज हम लोगों को लेके आना है। लेके आएंगे, कैसे लेके आएंगे कि इस अल्फ़ा कार्बन से एक हाइड्रोजन को बाहर हम एलिमिनेट करवा देंगे और ये सोडियम हाइड्रोक्साइड इस मिथाइल ग्रुप के ऊपर अटैक करेगा, जिससे वाटर मॉलिक्यूल जो है वो बाहर एलिमिनेट हो जाएगा और हमारा न्यूक्लियोफाइल जो है वो क्रिएट हो जाएगा। न्यूक्लियोफाइल जो है वो क्या हो जाएगा, क्रिएट हो जाएगा। ये हमारे पास क्या हो गया, न्यूक्लियोफाइल जो है वो क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अब दूसरा स्टेप देखो क्या होता है। दूसरे स्टेप में क्या होगा कि जो हमने मतलब एक मॉलिक्यूल ऑफ कीटोन को लिया, मतलब ऐसा लिया नहीं जाता है, एक मॉलिक्यूल कीटोन को कभी नहीं लेते हैं, मतलब ये जनरली मतलब एक्सप्लेन करने के लिए, समझाने के लिए ऐसा प्रोनाउंसिएशन यूज़ करना पड़ता है। तो क्या होगा कि हमने कीटोन के मॉलिक्यूल को लिया, हमने उसको क्या किया, सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्ट करवाया, तो then क्या होगा कि हमें उस कार्बो, इसी कार्बन को एक बार तो कार्बोकैटायन बनाना है और एक बार उसी को ही हम क्या बनाएंगे, कार्बोकैटायन बनाएंगे। एक बार कार्बो एनायन बनाएंगे, एक बार कार्बोकैटायन बनाएंगे। कार्बो एनायन जो होता है वो एक्ट करेगा एज ए एक न्यूक्लियोफिल के जैसे, क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन रिच, मतलब ये, ये अच्छे खासे इसके पास इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। दूसरा स्टेप ये क्या होता है कि जो न्यूक्लियोफाइल है, जो न्यूक्लियोफाइल है अब वो अटैक करेगा, न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर, ठीक है। न्यूक्लियोफाइल जो है वो ऑलवेज ही इलेक्ट्रोफाइल के ऊपर ही अटैक करेगा। अब इलेक्ट्रोफाइल जो है वो क्या है, हमें इलेक्ट्रोफाइल को भी बनाना है। अब हमें जनरेट करना है generations of, generation of न्यू जनरेशन्स ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। अब हम लोगों को मतलब इलेक्ट्रोफाइल को जनरेट करना होगा। सेम वही कोई कीटोन के मॉलिक्यूल को हमने लिया, ठीक है। अब मेरे को इसी कीटोन के मॉलिक्यूल को, इसी कीटोन के मॉलिक्यूल को मेरे को बनाना है कार्बोकेटाइन। मेरे को क्या बनाना है, मेरे को कार्बोकेटाइन बनाना है, कार्बोकेटाइन बनाना है। कार्बोकेटाइन का मतलब होता है कि कार्बन पे अभी मेरे को पॉजिटिव चार्ज लेके आना है, तो कैसे लेके आएंगे? अब हम पॉइंट करेंगे इस कार्बन के ऊपर। कार्बन के कंपैरिजन्स में हमने देखा है कि कार्बन और हाइड्रोजन्स के कंपैरिजन में क्या होगा कि जब कार्बन और हाइड्रोजन्स के बॉन्ड को ब्रेक करेंगे तो कार्बन कैरी करेगा नेगेटिव चार्ज को, और जब कार्बन ऑक्सीजन के बॉन्ड को ब्रेक करते हैं तो उस कंडीशन में जब बॉन्ड ब्रेक होता है तो ऑक्सीजन कैरी कर लेगा नेगेटिव चार्ज को और कार्बन कैरी कर लेगा पॉजिटिव चार्ज को। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे कि ये जो बॉन्ड है ऑक्सीजन कार्बन से अपने एक बॉन्ड को ब्रेक करके ले लेगा, इससे कार्बन पे तो जनरेट हो जाएगा पॉजिटिव चार्ज और यहाँ पे हो गया कार्बोकैटायन जो है वो क्रिएट हो चुका है, ठीक है। अब आगे देखो स्टेप क्या होता है। हमने इलेक्ट्रोफिल को भी जनरेट किया, अब अपना जो न्यूक्लियोफिल है वो अटैक इसके ऊपर करेगा। अब न्यूक्लियोफिल जो है, न्यूक्लियोफिल की जो स्पीसीज है वो इस कार्बो एना कार्बोकैटायन के मतलब कार्बो एनायन कार्बोकैटायन के ऊपर अटैक करेगा, के ऊपर अटैक करेगा। तो ये हमारे पास क्या है, सी एच टू नेगेटिव, यहाँ पे कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, ये बन गया सी एच थ्री। अब ये कार्बो एनायन इस कार्बोकैटायन के ऊपर अटैक करेगा, तो हम इस स्टेप में लिखेंगे कि सी सी बॉन्ड फॉर्मेशन, यहाँ पे कार्बन कार्बन का बॉन्ड भी फॉर्मेशन हो रहा है, साथ ही साथ कोई इलेक्ट्रोफिल सॉरी कोई न्यूक्लियोफिल इलेक्ट्रोफिल के ऊपर भी अटैक कर रहा है, ठीक है। अटैक करने के बाद कुछ नहीं करना, जो बॉन्ड फॉर्म हो रहा है उसको as it is as it is form कर दो, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज को खंदा दो भाई, यहाँ पे सी एच थ्री हो गया, ये सी एच थ्री हो गया, यहाँ पे बन गया सी एच टू, इसकी वैलेंसी भी कंप्लीट हो चुकी है, ये बन गया सी एच थ्री। अब देखो क्या होगा आगे। अब इस कार्बोनिल के रिस्पेक्ट में this carbon is the alpha carbon और ये जो कार्बन है इसको बोलेंगे बीटा कार्बन, ठीक है। अब हमने इसी न्यूक्लियोफिल का जो H पॉजिटिव निकाला था उसी H पॉजिटिव को हम वापस से अटैक करवाएंगे, तो वो H पॉजिटिव इस ऑक्सीजन के साथ अटैच होगा, तो ये हमारे पास क्या बन गया, beta hydroxy beta hydroxy ketone बन चुका है, बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन बन गया है। अब हम इसी में क्या करवा देंगे, ई टू एलिमिनेशन करवाएंगे। हम इस बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन को हीट करवाएंगे, इसका जब ई टू एलिमिनेशन होगा, यहाँ पे एलिमिनेशन रिएक्शन होगी ना। अब थर्ड स्टेप में क्या होगा कि यहाँ पे एलिमिनेशन रिएक्शन होगी, एलिमिनेशन रिएक्शन होगी और उसी एलिमिनेशन रिएक्शन में जो वाटर मॉलिक्यूल है ना वो बाहर निकल जाएगा। वाटर मॉलिक्यूल क्या हो जाएगा, बाहर निकलेगा। तो यहाँ पे हमें अपना एल्डोल प्रोडक्ट, एल्डोल प्रोडक्ट जो है वो ऑब्टेन हो जाएगा। वाटर मॉलिक्यूल कहाँ से निकलेगा वो देखो, यहाँ से तो ये OH बाहर निकल जाएगा और इस कार्बन हाइड्रोजन से एक हाइड्रोजन बाहर निकल जाएगा, ठीक है। तो ये बन गया हमारे पास, यहाँ पे दो मिथाइल ग्रुप हो गया, कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड फॉर्म हो चुका है, कार्बोनिल ग्रुप आ चुका है और सी एच थ्री। यही जो प्रोडक्ट है अपना, इसी प्रोडक्ट को हम लोग बोलेंगे एल्डोल प्रोडक्ट। यही प्रोडक्ट हमारा एल्डोल प्रोडक्ट है। साथ ही साथ इसको हम ये भी कह सकते हैं, ये हमारे पास क्या हो गया, alpha position, this one is the beta position, alpha beta unsaturated product हमारा ऑब्टेन हो चुका है, ठीक है। अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड जो प्रोडक्ट है वो ऑब्टेन हुआ है, कार्बोनिल प्रोडक्ट ऑब्टेन हुआ है। अब देखो अनसैचुरेशन का मतलब एक होता है सैचुरेशन और एक होता है अनसैचुरेशन। सैचुरेशन अनसैचुरेशन का मतलब होता है, सैचुरेशन का मतलब होता है कि मान लो कार्बन कार्बन के बीच में आ, सिंगल बॉन्ड का होना तो वो सैचुरेशन है। कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड का होना अनसैचुरेशन को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। अब हम लोग देखने वाले हैं cross Aldol Reaction को। cross Aldol Reaction क्या होती है? cross Aldol Reaction में क्या होगा कि आ, हमने मतलब अपना सिंपल जो एल्डोल है उसमें मतलब कीटोन कीटोन को रिएक्ट करवा देंगे कि एल्डिहाइड एल्डिहाइड को रिएक्ट करवा देंगे। क्रॉस का मतलब होता है कि एक मॉलिक्यूल हम एल्डिहाइड का ले लें और एक मॉलिक्यूल हम किसका ले लें, कीटोन को। इन दोनों को रिएक्ट करवा दें, प्रोडक्ट सेम बनना है। प्रोडक्ट क्या बनेगा, प्रोडक्ट सेम बनेगा, वही alpha beta unsaturated, alpha beta unsaturated carbonyl product हमें हमारा ऑब्टेन होगा, कार्बोनिल प्रोडक्ट ऑब्टेन होगा। ये हमारा बनेगा क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। क्रॉस प्रोडक्ट के बाद आ, मतलब चलो इसको शो, इसका मैकेनिज्म देखते हैं कि मैकेनिज्म में क्या होगा, ठीक है। एल्डिहाइड हमारे पास क्या होता है, this one is the aldehyde, this one is the aldehyde. यहाँ पे हमारा मिथाइल ग्रुप ही हो गया डायरेक्ट और यहाँ पे एक साइड क्या हो गया, हाइड्रोजन। तो ये हमारे पास क्या है, एल्डिहाइड है, ठीक है। This one is the aldehyde. Plus में कीटोन में क्या होगा कि कार्बोनिल के रिस्पेक्ट में दोनों साइड कार्बन लगे हुए हों तो ये हमारे पास हो गया। बट इस रिएक्शन में एक बिल्कुल छोटी सी ट्रिक होगी, उसको हम लोग लास्ट में देखेंगे। सबसे पहला स्टेप होगा कि हम जनरेट करवाएंगे न्यूक्लियोफाइल, जनरेट करवाएंगे न्यूक्लियोफाइल। या तो न्यूक्लियोफाइल आप एल्डिहाइड से भी क्रिएट कर सकते हो और आप न्यूक्लियोफाइल मतलब कीटोन का भी न्यूक्लियोफाइल बना सकते हो, एल्डिहाइड का भी जो है आप न्यूक्लियोफाइल बना सकते हो, ठीक है। तो कैसे होगा देखो, सबसे पहले हम लोग इस एल्डिहाइड को कीटोन, एल्डिहाइड का न्यूक्लियोफिल क्रिएट करवाएंगे, एल्डिहाइड को न्यूक्लियोफिल बनाएंगे। तो क्या होगा कि यहाँ पे मिथाइल ग्रुप है, यहाँ से एक प्रोटॉन एलिमिनेट हो जाएगा, प्रोटॉन हट जाए मतलब प्रोटॉन बाहर निकलेगा, तो कार्बन के ऊपर कैसा चार्ज आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज होगा। This make the carbo anion बन जाएगा, अपने पास कार्बो एनाइन फॉर्म होगा। तो ये तो हो गया हमारे पास ऑक्सीजन पे नेगेटिव, यहाँ पे अपना हाइड्रोजन, और ये हो गया सी एच टू के ऊपर क्या कैसा चार्ज आ गया, नेगेटिव चार्ज। अब यही जो अपना न्यूक्लियोफिल है ये इस एल इस कीटो ग्रुप के ऊपर अटैक करेगा, इसी कीटो ग्रुप के ऊपर अटैक करेगा। तो कीटोन ग्रुप को हम क्या बना देंगे, अब इसी कीटोन ग्रुप को मैं बना दूंगी इलेक्ट्रोफिल बना दूंगी, इलेक्ट्रोफिल बना देंगे। सेम वही स्टेप, ये बॉन्ड यहाँ पे मूव करेगा, ये यहाँ के इसके ऊपर आके अटैक करेगा, ठीक है, इसके ऊपर आके अटैक कर देगा। तो ये हमारे पास क्या बनेगा, this one is the hydrogen, यहाँ पे हो गया कार्बन, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन, ये हो गया सी एच टू, इसने इसके साथ बॉन्ड फॉर्म कर लिया, यहाँ पे चला गया ऑक्सीजन पे negative, this methyl group and this group, ठीक है, ये हमारे पास बनेगा। इसी को ही हम क्या बोलेंगे, जो यहाँ से H पॉजिटिव एलिमिनेट हुआ था उसको यहाँ पे रिप्रेजेंट कर देंगे। ये हमारे पास बन गया beta hydroxy ketone, beta hydroxy ketone बन गया है, बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन फॉर्म हो गया है। अब इसी में ही आगे हम इसका रिएक्शन करवा देंगे, सेम वही इसको हीट करवाएंगे, ई टू एलिमिनेशन रिएक्शन होगा, वाटर मॉलिक्यूल का लॉस होगा, सेम प्रोडक्ट हमें हमारा ऑब्टेन होगा, मतलब वही सेम प्रोडक्ट बनेगा यहाँ पे, ठीक है, ये प्रोडक्ट हमें यहाँ पे ऑब्टेन होगा। इस रिएक्शन में जब एक तो सिंपल एल्डोल में और क्रॉस एल्डोल में क्या डिफरेंस है वो देखो। क्रॉस एल्डोल की जब रिएक्शंस होती हैं, जब क्रॉस एल्डोल की रिएक्शन होंगी ना, तो वहाँ पे हमें मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट ऑब्टेन होगा। मिक्सचर ऑफ जो प्रोडक्ट होगा ना, मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट होगा वो हमें ऑब्टेन होगा। मिक्सचर ऑफ जो प्रोडक्ट है वो हमें ऑब्टेन होगा। मिक्सचर ऑफ प्रोडक्ट का मतलब है कि एक प्रोडक्ट तो हमें मेजर मिलेगा और एक प्रोडक्ट हमें क्या मिलेगा, माइनर मिलेगा, ठीक है। मेजर और माइनर कब मिलेगा, जब हम, जब हम वेन, वेन जब एल्डिहाइड को, जब आप लोग एल्डिहाइड को न्यूक्लियोफिल बनाओगे, मतलब इस चीज़ को याद रखना कि जब हम लोग एल्डिहाइड की रिएक्शन कीटोन के साथ करवाते हैं और एल्डिहाइड को हम न्यूक्लियोफिल बनाते हैं, एल्डिहाइड को क्या बनाते हैं, न्यूक्लियोफिल बनाते हैं, उस कंडीशन में क्या होगा, जो प्रोडक्ट बनेगा वो माइनर प्रोडक्ट बनेगा। वो कैसा प्रोडक्ट बनेगा? वो माइनर प्रोडक्ट बनेगा। और जब हम when ketone में कीटोन, जब हम कीटोन को मेक द न्यूक्लियोफिल, जब हम कीटोन को न्यूक्लियोफिल बनाएंगे तो उस कंडीशन में जो प्रोडक्ट अपना बनेगा वो क्या बनेगा? मेजर होगा। उस कंडीशन में जो प्रोडक्ट होगा ना अपना, वो मेजर होगा। मीन्स सीधे सीधे तौर पे ये कहा जा सकता है कि जब आप एल्डिहाइड को न्यूक्लियोफिल बना रहे हो और न्यूक्लियोफिल बना के आप कीटोन को इलेक्ट्रोफिल बना रहे हो और उन दोनों की आपस में Aldol Reaction करवा रहे हो, ऐसी कंडीशन में आपका प्रोडक्ट माइनर होगा। ये ऐसा प्रोडक्ट जो होगा वो माइनर होगा। और जब आप कीटोन को न्यूक्लियोफिल बनाओगे, कीटोन को न्यूक्लियोफिल बना रहे हो और उस कीटोन को अटैक करवा रहे हो एल्डिहाइड इलेक्ट्रोफिल के ऊपर, तो वहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा अपना वो प्रोडक्ट कैसा होगा? मेजर प्रोडक्ट होगा। तो टुडे वीडियो लेक्चर में हमने ये देखा, कल मतलब नेक्स्ट जो वीडियो लेक्चर होगा वो अपना intramolecular Aldol Reaction के ऊपर होगा। ये तो था intramolecular Aldol Reaction के ऊपर था। एक होता है हमारे पास इंटरमोलिकुलर और एक होता है इंट्रामोलिकुलर। इंटर और इंट्रा में क्या डिफरेंस है? इंट्रा का मतलब होता है कि सेम, मतलब सेल्फ रिएक्शन को भी बोल सकते हैं या सेम रिएक्शन भी बोल सकते हैं या फिर हम उसको सेल्फ रिएक्शन भी बोल सकते हैं। इंटर का मतलब होता है कि आ, कोई दो मिक्स, दो के साथ रिएक्शन करवाना, दो अलग अलग मॉलिक्यूल हो सकते हैं, दो अलग अलग सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं। इंट्रा का मतलब होता है कि खुद से इस इस वाली Aldol Reaction के अंदर क्या होगा, रिंग फॉर्म होगा। इसको हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Thank you very much.